हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ पोहे की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में इतने टेस्टी और इतने सॉफ्ट है कि इसे खा के आपका पेट तो भर जाएगा, लेकिन मन नहीं भरेगा। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे पोहे ले लिए हैं। ये जो पोहे हैं ये बहुत ज़्यादा पतले नहीं हैं और बहुत ज़्यादा मोटे भी नहीं हैं, एकदम मीडियम थिकनेस वाले हैं। तो सबसे पहले हमें पोहे को धो लेना है। इसे हमें सोक करके नहीं रखना है, बस इसको बहुत अच्छे से धो लेना है। धो के इसे रख लें और उसके बाद बाकी की चीज़ें रेडी करें। तो यहाँ पे मैंने आधा कप मटर ले लिया है। मटर यूज़ करना बिल्कुल ऑप्शनल है, है तभी यूज़ करें। आधा कप मूंगफली के दाने ले लिए हैं। एक आलू ले लिया है जिसे मैंने इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है और कट करने के बाद इसको मैं पानी में डाल के ऐसे एक बार धो लूँगी। तो ये मैंने ऐसे ले लिया है। इसी के साथ मैंने यहाँ पे लिया है एक बड़े साइज़ का प्याज, जिसमें से आधे को मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है और आधे को ऐसे स्लाइसेस में कट करके इसको अलग-अलग कर लिया है। एक टमाटर लिया है जिसे मैंने ऐसे कद्दूकस की हेल्प से ग्रेट करके ले लिया है। इसी के साथ मैंने यहाँ पे लिया है एक नींबू, 10 से 12 करी पत्ते और 5 से 6 हरी मिर्च, जिसे मैंने ऐसे बीच से कट कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है और उसमें डाला है 2 बड़े चम्मच तेल। तेल के गर्म होते ही मैं इसमें डाल रही हूँ मूंगफली और इसको अच्छे से ऐसे रोस्ट कर लूँगी। तो ये मैंने इसको ऐसे रोस्ट कर लिया है और इन सभी को ऐसे निकाल लूँगी। इसके बाद जो हरी मिर्च हमने स्लिट करके रखा था उसको भी थोड़ा सा फ्राई कर लेना है और उसे भी निकाल लेंगे। और इसके बाद आलू जो हमने क्यूब्स में कट करके रखे थे उन्हें भी फ्राई कर लेंगे। आलू को हमें बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है, एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक। इसे हम लोग लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, जिससे कि वो अंदर से बहुत अच्छे से पक जाए और बाहर से थोड़े क्रिस्पी क्रिस्पी से भी हो जाए। तो ये हमारे आलू अच्छे से फ्राई हो गए हैं, इसको भी हम लोग निकाल लेंगे। और अब मैं इस पे डालूँगी एक चम्मच चाट मसाला। और चाट मसाला अगर नहीं है तो इसमें आप लोग काला नमक जो होता है उसे भी डाल सकते हैं। सेम पैन में मैंने दो छोटे चम्मच तेल और डाल लिया है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच सरसों के दाने, करी पत्ते, प्याज जो मैंने क्यूब्स में कट करके लिए थे, इसको ऐसे चला लूँगी। मैं इसमें डालूँगी मटर और मटर और प्याज को हम लोग एक साथ ऐसे थोड़ी देर पका लेंगे। अच्छे से जब हमारे मटर और प्याज दोनों पक जाएंगे, इसके बाद मैं इसमें डालूँगी ये ग्रेट किए हुए टमाटर। और टमाटर डाल के हमें इसको बहुत अच्छे से पकाना है। टमाटर हमारे जल्दी से गल जाए उसके लिए मैं डालूँगी नमक।
और हल्दी भी अभी डाल रही हूँ। इन सभी को ऐसे चलाते हुए हमें oil सेपरेट होने तक इसको कुक कर लेना है। बस इतनी ही कुकिंग है इसमें, बहुत ज़्यादा कुकिंग नहीं है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप पानी। पानी डाल के इसे हमें एक से दो मिनट तक चलाते हुए पका लेना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। जब इसमें थोड़ा सा पानी बच जाएगा तब इसमें मैं डालूँगी ये वॉश किए हुए पोहे। और इसे डालने के बाद हमें सिर्फ इसको मिक्स कर लेना है बहुत अच्छे से। तो ये मैं इसको ऐसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से। तो ये मैंने पोहे को अच्छे से मिक्स कर लिया है। बस अब हम लोग को गैस को कर देना है ऑफ। और गैस ऑफ करने के बाद एक बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप है, वो है इसे हमें कवर करके पाँच मिनट तक छोड़ देना है। और पाँच मिनट बाद देखिए इसका टेक्सचर, ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये इतने सॉफ्ट बनते हैं कि इसे अगर आप लोग सुबह बना के शाम को भी खाएंगे तभी भी ये उतने ही सॉफ्ट रहेंगे।
तो ये हमारे पोहे रेडी है। आप लोग इसको ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ी सी गार्निशिंग कर रही हूँ। तो गार्निशिंग के लिए मैंने यहाँ पे onion को मैंने इसमें ऐसे डाल दिया है। और अब मैं इस पे डालूँगी ये जो फ्राई करके हमने आलू और जो ये मूंगफली रखा था, इसे भी डाल लेंगे। और इसे डालने के बाद जो नींबू था, आधा नींबू हम लोग इस पर ऐसे स्क्वीज़ कर लेंगे। और इसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ आलू भुजिया। और इसे डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो ही डालें। तो ये हमारे टेस्टी चटपटे पोहे रेडी है। इसे आप लोग बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। ये बिल्कुल भी ड्राई नहीं होते हैं। आप लोगों को इसे देख के ही पता चल जाएगा कि ये कितने सॉफ्ट बने हैं। लास्ट में मैं हरी मिर्च जिसको मैंने पहले फ्राई करके ले लिया था, उसे भी ऐसे रख लिया है। आप लोग इसे अपने मन चाहे तरीके से डेकोरेट करके इसको खा सकते हैं। लास्ट में जो नींबू बचा था आधा, उसे भी ऐसे रख लिया है मैंने और थोड़े से धनिया के पत्ते भी ऐसे डाल दिया है। तो ये हमारे पोहे बिल्कुल रेडी है। ये पोहे इतने सॉफ्ट और टेस्टी बनते हैं कि एक बार अगर आप लोग इसको खा लेंगे तो बार-बार इसको खाने का मन करेगा। तो आप लोग भी इसको एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। I hope आप लोग को ये बहुत पसंद आएगा। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। Thank you. Thank you for watching my videos.